आप क्या करना चाहते हो?
मैं आर्मी बनना चाहता हूँ।
आर्मी बन आर्मी बनना चाहते हो, आर्मी में जाना चाहते हो? जाना चाहते हो।
जाना चाहता हूँ।
आपने अग्निवीर योजना का नाम सुना है?
हाँ।
सुना है? सुना है?
हाँ।
समझाओ मुझे ये अग्निवीर क्या है? फंस गए फंस गए फंस गए, मैं समझाता हूं तुम्हें, घबराना नहीं है यहां पे, ये तुम्हारा घर है, ठीक है, ये तुम्हारा परिवार है ये, तो मैं तुम्हें अग्निवीर समझाता हूं। इधर देखो, पहले क्या होता था, पहले तुम्हारे जैसे बच्चे कहते थे मैं आर्मी में जाना चाहता हूं, और आर्मी उनका सिलेक्शन करती थी और फिर उनकी रक्षा करती थी, उनकी देखभाल करती थी पूरी जिंदगी के लिए आर्मी उन लोगों की रक्षा करती थी। सही? अब अग्निवीर योजना मोदी जी लाए हैं, बीजेपी लाई है, उसमें उन्होंने कहा कि हम चार साल के लिए युवाओं को सेना में लेंगे, चार साल के बाद तीन में से चार बच्चों को, युवाओं को हम वापस घर भेज देंगे, उनकी कोई रक्षा होगी, उनकी कोई देखभाल नहीं होगी, जो एक चार में से एक सेना में रहेगा उसकी हम देखभाल करेंगे। अब मजे की बात समझो, अगर अग्निवीर को चाइना बॉर्डर पे गोली लग जाती है और अगर वो शहीद हो जाता है तो अग्निवीर को शहीद का दर्जा नहीं दिया जाएगा। समझे बेटा? समझे? तो क्या हुआ है, तुम्हारे जैसे जो बच्चे ट्रेनिंग करते थे, एक लाख पचास हजार बच्चों ने ट्रेनिंग की, ठीक है, पांच साल उन्होंने, जैसे तुम रनिंग करोगे, तुम वेट लिफ्टिंग करोगे, उन्होंने किया पांच साल। अरे जोर से बोल यार।
सर मैं हंड्रेड मीटर की रेस को वन मिनट में कंप्लीट करता हूँ।
अच्छा, और सुनो, और कितनी रनिंग करते हो दिन में?
सर अभी पापा बाहर गए इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, तो सुनो, तो तुम्हारे जैसे बच्चे रनिंग करते थे, पांच साल उन्होंने एक लाख पचास हजार ने रनिंग की, उनकी आर्मी में भर्ती हो गई, और फिर पहली बार हिंदुस्तान की इतिहास में आर्मी ने उन्हें कहा कि हम तुम्हें नहीं लेंगे। एक लाख पचास हजार युवा देश में भटक रहे हैं, उनकी भर्ती हो गई थी, कहा गया है कि तुम्हें हम नहीं लेंगे, ना तुम्हें हम आर्मी में लेंगे, ना तुम्हें हम अग्निवीर योजना में लेंगे, तुम जानो तुम्हारा काम जाने।
तुम्हारे के तुम्हारे अंदर ये जो भावना थी, देशभक्ति की भावना थी, उसके बारे में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये हिंदुस्तान की सेना ने, हिंदुस्तान की सरकार ने एक लाख पचास हजार युवाओं को मैसेज दिया है। और मैंने उनसे क्या कहा, मेरे से मिले, मेरे सामने रोए, मैंने उनसे कहा तुम घबराओ मत, एक लाख पचास हजार युवा तुम जिनको आर्मी ने बाहर फेंका है, तुम घबराओ मत, हम तुम्हारा मुद्दा उठाएंगे और या दिलवाएंगे या फिर तुम्हें आर्मी में भर्ती करवा के दिखाएंगे। अब ये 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 है अन्याय।
न्याय का हक मिलने तक।